हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का कल की डेट की वीडियो में। दोस्तों खबर ऐसी है कि जो बिल्कुल बाजार को जो है रैली करा सकती है। डेटा ऐसे हैं कि जो बाजार में जो है बिल्कुल धमाचौकड़ी मचा सकते हैं, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस हैं। एक ऐसे सर्टेन लेवल है, अगर वो क्रॉस हो जाए तो आप वहाँ पर रैली देखेंगे, अदरवाइज फिर बैक टू पवेलियन हो जाएंगे। तो वो क्या-क्या लेवल हैं, कौन से इंपॉर्टेंट होंगे, क्या जो है अवॉइड करना होगा, आइए सब कुछ जानते हैं। पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, नहीं तो आपको जो है कंप्लीट व्यू नहीं मिल पाएगा। डेटा की जो एनालिसिस है वो भी सही से देखना है, तभी आपको मज़ेदार जो है ट्रेड कल मिलेगा। जैसा कि हम लोगों ने आज के लिए सेशन में जो है चर्चा किया था, बिल्कुल मार्केट जो है हूबहू ऐसा ही देखा आपने परफॉर्म किया। दोनों साइड से ट्रेड मिला, सेल साइड से भी मिला और बाई साइड से भी मिला। कल हम लोगों ने जब बात की थी तो क्लियर कट बोला था कि finance nifty की जो एक्सपायरी है वो अपर साइड में आके हो सकती है, और यहाँ पे मार्केट एक बिल्कुल इंपॉर्टेंट लेवल से जो है अगर आप देखेंगे तो रिवर्सल जो है लेता हुआ दिखाई दिया और बहुत अच्छी जो है यहाँ पे क्लोजिंग हुई। लेकिन ये क्लोजिंग बहुत ज़्यादा जो है कोई कन्विक्शन नहीं दे रही है, क्योंकि अभी भी डेटा में जो है शॉर्ट कवरिंग शो हो रहा है, अभी फ्रेश बाइंग जो है नहीं जनरेट हुई है। अगर कल एक इंपॉर्टेंट लेवल जो कि मैं अभी शेयर करने वाला हूँ, अगर वो ब्रेक हो जाता है, मार्केट उसके ऊपर सस्टेन होता है, तो आपको एक्चुअल जो बाइंग कहते हैं वो बाइंग दिखाई देगी। और अगर वो होता है तो आपको आने वाले डे में मार्केट जो है नया हाई भी लगाता हुआ दिख सकता है। अब वो लेवल क्या है, सबसे पहले जो है आपको बता दूं कि रेजिस्टेंस जो है कल के लिए 43,725 है और सपोर्ट 43,055 है। अगर आप देखेंगे इसको स्मॉल टाइम फ्रेम में कन्वर्ट करके, 15 मिनट का जो टाइम फ्रेम है नॉर्मली जो ट्रेडर है वो इंट्राडे के लिए यूज करता है। अगर अभी आप यहाँ से ध्यान से देखेंगे तो मार्केट ने इसके पहले जो है एक टॉप यहाँ पे जो है क्रिएट किया हुआ है, जहाँ से मार्केट ने गिरावट दी थी, और बिल्कुल आप उसी लेवल पे जो है पहुँच चुके हैं। वो लेवल है आपका 43,425, जो प्रोविजनल क्लोजिंग है वो नीचे आई है, लेकिन ये जो कैंडल है काफ़ी सॉलिड सी बनी है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग हो रखी है। अब अगर बाजार यहाँ से करेक्ट होके ऊपर चलने से पहले करेक्ट होके 43,200 के पास आता है, ठीक है, ध्यान से सुनिए एक एक बात को, 43,200 के पास आता है तो यहाँ पे एक बहुत बेहतरीन जो है बाई बनेगा 150 का जो है एसएल डाल के, ठीक है, और 275 265 जो है आपका टारगेट होगा पहला, और उसके बाद 300 एंड अनदर जो है 425 तक टारगेट हो सकते हैं। 425 अगर इन केस कल मार्केट क्रॉस करता है, ओपनिंग के साथ 425 क्रॉस करता है, तो 425 क्रॉस करके वो इमीडिएट हो सकता है कि नीजर्क रिएक्शन देगा, तुरंत जाएगा नहीं ऊपर, वो फिर नीचे आएगा। नीचे आके वो आपको जो है मैसेज क्रिएट करेगा कि मैं गिरने वाला हूँ, आपको लगेगा कि मार्केट आज वीक हो रहा है क्योंकि 2 दिन से रैली किया है, और फिर वो कहीं आके तिरालीस तीन सौ पे जो है बॉटम आउट कर सकता है अपने आप को, और फिर तिरालीस तीन सौ से चलना शुरू कर सकता है।
अगर ऐसा कंडीशन बनता है तो तिरालीस तीन सौ पे अगर आप बाई करते हैं तो तिरालीस पाँच सौ तक के टारगेट आपके हो सकते हैं, जिसमें पहला तिरालीस चार सौ एंड दूसरा पाँच सौ, ठीक है। पाँच सौ के ऊपर कंप्लीट मार्केट बुलिश हो जाएगा। पाँच सौ के ऊपर मार्केट का जाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर पाँच सौ क्रॉस हो गया, क्योंकि मार्केट में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता है, तो आप समझिएगा कि यहाँ पे मार्केट अब बिल्कुल शॉर्ट कवरिंग के लिए रेडी है। और अगर कल तिरालीस पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग आती है तो आपकी एक्सपायरी जो है वो चौवालीस हज़ार तक की हो सकती है। मे बी मैं यहाँ पे गलत हो सकता हूँ, लेकिन अगर तिरालीस पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग आती है तो चौवालीस हज़ार के आसपास एक्सपायरी होने के बहुत अच्छे चांसेज होंगे, ये ध्यान दीजिएगा। लेकिन अगर कल मार्केट ने रैली कर दिया, ठीक है, कल अगर मार्केट ने रैली कर दिया तो फिर थोड़ी सी एक्सपायरी का जो रैली होगा वो सेकेंड सेशन में होगा, फर्स्ट सेशन में नहीं होगा, ये याद रखिएगा। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, देखिए अगर आप bank nifty का देखेंगे दोस्तों तो टोटल जो अब कॉल सेलर बच चुका है वो पंद्रह लाख तिरपन हज़ार है और पुट सेलर तेरह लाख तीस हज़ार, यानी कि काफ़ी अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग हो सकती है। अभी और थोड़ी सी जो है यहाँ पे बाकी दिख रही है और ऑलरेडी वैसे काफ़ी अच्छी खासी जो है शॉर्ट कवरिंग हो गई है। अगर आप यहाँ देखिए तो ये जितने भी जो आपके पुट बायर थे ये सारे जो है आज गिव अप करते हुए दिखाई दिए हैं और फ्रीज में जो है यहाँ पे पुट में जो है सेलिंग भी दिखाई दी है और यहाँ पे भी जो है सेलिंग हुई है। इसके बाद जो कॉल सेलर थे वो जो है आप धीरे धीरे यहाँ से पोजीशन स्क्वायर अप करना शुरू कर दिए हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग भी दिखाई दे रही है कॉल में, ठीक है। जिन्होंने भी कॉल को शॉर्ट किया था वो शॉर्ट कवर कर रहे हैं। अब में जो जो डेटा आपके फॉर्म हो चुके हैं वो तिरालीस हज़ार पाँच सौ पे और इसके कंपेयर में तिरालीस हज़ार पे, बट अगर आप तिरालीस हज़ार के पुट को यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो एक लाख सैंतीस हज़ार और तिरालीस हज़ार पाँच सौ के कॉल लेटर को कंपेयर करेंगे तो एक लाख अठारह हज़ार, जबकि मार्केट तिरालीस हज़ार पाँच सौ के पास पहुँच चुका है तब जाके एक लाख अठारह हज़ार है और ये यहाँ से काफ़ी दूर है तब जाके एक लाख सैंतीस हज़ार, यानी कि कहीं ना कहीं दिख रहा है कि जो पुट राइटर है वो मार्केट में जो है काफ़ी अच्छे से जो है कॉन्फिडेंस के साथ अभी दिख रहा है। लेकिन अगर तिरालीस पाँच सौ क्रॉस होता है तो आपका जो सीधे जो टारगेट आएगा वो चौवालीस हज़ार तक आ सकता है और वहाँ पे आपको एक बार थैंक यू सो मच बोलना पड़ेगा। लेकिन अगर मार्केट हमें डिप देता है, जैसे तिरालीस हज़ार तीन सौ पे देखेंगे तो सतहत्तर हज़ार, दो सौ पे देखेंगे चौरानवे हज़ार, तो जितना डिप देगा उतना बाई करने में ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। क्योंकि फॉर ए टाइम बिन ऐसा लग रहा है कि मार्केट एक रेंज को प्ले आउट कर सकता है, दोनों साइड से धमाकेदार जो मौके मिलते रहेंगे लेकिन रेंज में चलेगा। अगर आप डिजिटल डेटा देखेंगे तो तिरालीस हज़ार पे पुट राइटर बहुत अच्छे वाले और चौवालीस हज़ार पे कॉल राइटर बहुत अच्छे वाले, यानी कि इस वीक की जो एक्सपायरी है वो तिरालीस हज़ार से लेके चौवालीस हज़ार के आसपास हो सकती है, या तो तिरालीस हज़ार के पास या तो चौवालीस हज़ार के पास। लेकिन अगर देखेंगे तो कन्विक्शन तिरालीस हज़ार के पुट पे ज़्यादा है तो एक्सपायरी अपर लेवल पे होने के ज़्यादा जो है यहाँ पे चांस दिख रहा है। अब अगर हम लोग बात करें दोस्तों nifty की, तो nifty तो सिर्फ और सिर्फ रिलायंस की वजह से गया, ये आपको पता है, क्योंकि nifty में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं थी। nifty को केवल रिलायंस ने पुल किया और इसलिए मैंने nifty में जो है आपको सेल भी अवॉइड दिया था।
और मैंने जो प्रीमियम ग्रुप है उनको nifty की कॉल भी दी थी, हालांकि इनिशियली मैंने छोटे टारगेट बुक करा दिए थे, बट अगर किसी ने बुक किया रिस्क लेके तो वो कॉल जो है डबल हो गई थी, ठीक है, क्योंकि बहुत बॉटम पे मैंने उसको बाई दिया था 200 के 206 210 के आसपास। अब कल के लिए क्या है, तो कल के लिए nifty का जो रेजिस्टेंस है वो अठारह चार सौ पचहत्तर और जो सपोर्ट है वो अठारह दो सौ पैंतालीस है। अब हमें कल किस हिसाब से nifty को वॉच करना है, तो जिस पैटर्न के साथ nifty घूम रहा है उसी पैटर्न के साथ bank nifty भी घूम रहा है, ठीक है। दोनों में पैटर्न जो है बिल्कुल कॉमन दिख रहा है। कौन सा? ये अपर लेवल के रेजिस्टेंस वाला। अगर आप देखेंगे तो अठारह चार सौ पच्चीस का एक बहुत बढ़िया यहाँ पे रेजिस्टेंस दिख रहा है। तो अगर इनकेस मार्केट ओपनिंग के बाद पहले अपर साइड में जाता है चार सौ चार सौ पच्चीस के पास, तो एक कूल ऑफ होने के लिए नीचे आएगा, तो यहाँ से सेल करके काम कीजिए, ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और अगर मार्केट इनकेस यहाँ से gap down खुलता है या फ्लैट टू नेगेटिव खुल के नीचे की तरफ पहले आता है तो वेट कीजिए अठारह दो सौ अस्सी दो सौ पचास का, ठीक है। यहाँ पे फिर nifty को बाई कीजिए, एसएल मेंटेन कीजिए दो सौ पैंतीस दो सौ पच्चीस का। ये जो है एरिया जो होगा वो पूरा जो है बाई का होगा, टारगेट यहीं तक मिलेंगे। 475 के बाद, ठीक है, 475 को अगर nifty निकालने लगेगा तब जाके आपके शॉर्ट कवरिंग के चांसेस बनेंगे और उस समय या फिर 500 को भी ब्रेक कर सकते हैं। 475 एक अहम जो है पड़ाव होगा, वहां से मार्केट हो सकता है कि फिसल सकता है। लेकिन अगर मार्केट पहले gap up होके हो जाए, वहां पे चला जाए या ओपनिंग के बाद फ्लैट टू पॉजिटिव होके इमीडिएट पहुंच जाए, तब सेल करेंगे हम लोग। नीचे से जाएगा तो सेल थोड़ा सा देख के करेंगे, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए nifty का अगर आप डेटा देखेंगे ना तो nifty का डेटा अभी भी आपको वीक दिखाई देगा कंपेयर टू bank nifty. अगर आप nifty का डेटा देखेंगे तो आपको थोड़ा सा डेटा जो है वीक दिखाई देगा। देखिए टोटल जो कॉल सेलर nifty के हैं 19 लाख हैं और सोलह लाख निन्यानवे हज़ार तकरीबन जो है पुट राइटर है, ठीक है, यानी कि 3 लाख का जो है तकरीबन तकरीबन फासला है। अगर आप कॉल सेलर में देखेंगे तो वो आपके 18,400 पे मेजर जो है कॉल सेलर है एक लाख चालीस हज़ार और यहीं पे मार्केट जो है क्लोज हुआ, यानी कि चार सौ चार सौ बीस अगर निकलेगा तो यहाँ से एक हमें मूव देखने को मिल सकता है अठारह पाँच सौ तक, ठीक है, क्योंकि 400 के जो सेलर है वो ट्रैप होंगे। लेकिन ये चीज़ याद रखिएगा जो कि अठारह चार सौ का सेलर है वो फ्रेश का सेलर नहीं है, वो पहले से है तो प्रॉफिट में है, वो लॉस के साथ नहीं खड़ा हुआ, ये चीज़ याद रखिएगा। अगर पुट साइड में देखेंगे तो मेजोर जो अठारह हज़ार दो सौ पर राइटिंग बनी हुई दिखाई दे रही है एक लाख सैंतालीस हज़ार, इसीलिए मैंने बोला कि दो सौ पचास दो सौ पैंतालीस के पास आता है तो बेहतरीन बाइंग लेवल होगा और उसके पहले अठारह तीन सौ भी एक अहम लेवल है, ठीक है। राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको पुट में जो है यहाँ पे जो भी हमारे पुट जो है बाई करके गए थे वो जो है यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। और फ्रेश में जो है पुट सेलिंग चल रही है, अभी ओटीएम से जो है स्टार्ट होती है। कभी भी जब पुट सेलिंग पुट सेलर या कॉल सेलर स्टार्ट करता है तो ओटीएम से सेलिंग स्टार्ट करता है, फिर वो धीरे धीरे कॉन्फिडेंस के साथ एटीएम की तरफ जो है बढ़ता है, जब उसको लग जाता है कि उसका जो डायरेक्शन है वो सही है, क्योंकि अल्टीमेटली डायरेक्शन ही सब कुछ है। अगर आपका डायरेक्शन सही है तो आप ओटीएम की कॉल को भी बाई कीजिए, उसमें भी प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर डायरेक्शन गलत है तो आप एटीएम की कॉल भी बाई करेंगे तो उसमें प्रॉफिट नहीं होगा, ठीक है। ये मार्केट का एक फैक्ट है।
तो यहाँ पे हमें nifty का डेटा ये सजेस्ट कर रहा है कि बाइंग डिप बेहतरीन है, 245 250 का लेवल, यानी कि यहाँ से 100-150 पॉइंट की अगर करेक्शन मिलती है 120 पॉइंट की, तो बहुत ही बाइंग के अच्छे मौके मिलेंगे, ठीक है। अब ये है कि मार्केट को बॉटम पे जो है सपोर्ट मिलता रहेगा। अब जब तक nifty 18,100 के नीचे क्लोज नहीं होगी तब तक ज़्यादा वीकनेस नहीं आएगी। हर जो डिप होगा वो ट्रेडर थोड़ा बाई के लिए यूज करेगा। अभी अगर हम लोग finance nifty की बात करें तो finance nifty तो सेम उसी लेवल में है जिस लेवल की हमने बात की थी कल, कि इसके नीचे क्लोजिंग आ जाए तो यहाँ से रिवर्सल हो सकता है अठारह उन्नीस उन्नीस हज़ार एक सौ अस्सी का। वहाँ से वो क्लोजिंग तो आई नहीं, आप उन्नीस दो सौ बाईस के ऊपर क्लोज हुए हैं। तो अभी भी जो है यहाँ पे लॉन्ग के लिए कोई इशू नहीं है। मैंने बताया भी था कि अगर ये लेवल ब्रेक नहीं होता क्लोजिंग बेसिस पे तो लॉन्ग के लिए कोई टेंशन नहीं होगा, ठीक है। और वो लेवल अभी भी जो है यहाँ पे इंटैक्ट होता हुआ दिख रहा है। तो finance nifty चूंकि तीन दिन से ग्रीन में क्लोजिंग लिया है और आज एक्सपायरी भी हुई है, तो कल हो सकता है कि दोनों साइड छोटा मोटा ट्रेड करके यहीं पे कहीं शटल हो जाए, ना हाई को ब्रेक करे ना लो को ब्रेक करे, ठीक है। लेकिन लो पे जो है इसको सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा finance nifty को। तो कल का जो रेजिस्टेंस है 19,325 का, सपोर्ट है 19,125, तो 125 के जितना क्लोज में मिलेगा उतना बाई करना ज़्यादा बेटर होगा। एसएल हमारे छोटे होंगे, बाई इन डिप करके जो है finance nifty में चलेंगे। लेकिन अगर gap up हो गया और ऊपर जो है तुरंत जो है गेन दिखा दिया तो फिर वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आएगी, फिर हम वहाँ पे व्यू चेंज करेंगे। और बेहतरीन व्यू के लिए जो है शाम को डेटा आएगा, उसको जरूर चेक कर लीजिएगा, उससे ज़्यादा आपको आइडिया लग जाएगा। यूएसडी डॉलर की अगर बात करें तो सेम उसी लेवल में घूम रहा है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, उसी रेंज के आसपास है। तो देखते हैं कि ये ऊपर लेवल को ब्रेक करता है नीचे लेवल को, उसके बाद ही कोई व्यू मिलेगा। तो 83.0166 इंपॉर्टेंट लेवल है, इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट होगा। ये लेवल अगर निकालेगा तो अपने इंडेक्स पे भी पेन मिलेगा, और अगर ये यहाँ से करेक्शन स्टार्ट कर दिया तो फिर हमारा इंडेक्स नया ही लगाएगा और यहाँ पे जो है गिरावट देखने को मिलेगी। दोस्तों आगे स्टॉक पे चलने से पहले मैं बता दूं कि जो हमारा नेक्स्ट बैच है वो थर्टीन जनवरी से प्लान्ड है। तो जिनको भी अगर अपनी एनालिसिस खुद से करनी है या इस बाज़ार में लंबे समय तक रहना है, काम करना है, तो वो सीख सकते हैं बैच को ज्वाइन करके। अपनी सीट बुक करने के लिए दिए गए हमारे हेल्पलाइन नंबर पे जो है कॉल कर सकते हैं। कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो वहाँ से ले सकते हैं और अपनी जो है सीट बुक कर सकते हैं। अब आइए आगे बढ़ते हैं। पहला जो स्टॉक है दोस्तों चंबल फर्टिलाइजर, एक ब्यूटीफुल जो है पैटर्न बना है, छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो। तो कल के लिए हम इसको 307 के ऊपर बाई करके चलेंगे, एसएल मेंटेन करेंगे 304, तीन पॉइंट का एसएल है दोस्तों। अभी इस एसएल से नहीं बाई करेंगे तो फिर क्या करेंगे, है ना। तीन पॉइंट का सिर्फ एसएल दिया, ध्यान से देख लीजिए। एशियन पेंट अनदर जो है बाइंग स्टॉक जो कि काफ़ी अच्छा जो है बेहतरीन एक फॉर्मेशन दे, देता हुआ दिख रहा है मेरे को। तो कल जो है 3090 के ऊपर अगर निकलता है तो 3080 मात्र दस रुपये का एसएल बाई कीजिए, टारगेट 30 से 50 पॉइंट के लिए लीजिए। अनदर जो स्टॉक है दोस्तों वो है सेल का स्टॉक है। एमएसएक्स ने काफ़ी अच्छी खासी रैली की है, अब आज जो है प्रॉफिट बुकिंग सिग्नल है और काफ़ी वॉल्यूम के साथ जो है गिरा हुआ है। तो कल अगर 1638 के नीचे सस्टेन हो रहा है तो सोलह सौ बावन के एसएल से सेल कीजिए, टारगेट आपको 30 से 100 पॉइंट के इसमें मिल सकते हैं। पॉसिबल है कि एमसीएक्स 1588 भी आ सकता है अगर ये जो है 1630 के नीचे स्टार्ट कर दे प्रॉपरली सस्टेन होना, ठीक है। तो 1580 अस्सी तक ये गिर सकता है आराम से, नहीं कि 30-40 पॉइंट आराम से आपको गेन मिल सकता है। सो ध्यान से लेवल नोट कर लीजिएगा अपनी डायरी पे, ताकि आपको काम करने में जो है सहायता होगी। तो दोस्तों वीडियो सेल्फ होगी, वीडियो सेल्फ हो रही, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।